Hello hi, welcome to Testbook super coaching session live all set. आवाज़ क्लियर सुनाई दे रही है आप लोगों को मेरी? कहाँ हूँ मैं, मुझको मैं नज़र नहीं आती। Hello Rohtash, Nishu, Pawan, welcome to Testbook super coaching. Session को लाइक शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स में। और आप सब बढ़िया हो ना? यस। ए, कल वाला सारा पढ़ रखा है? भावना, आपका ओरिजिनल नेम क्या है? Student of Gopika ma'am. <laughs> अपना ओरिजिनल नाम तो बता दो। हेलो खुशी, नमस्ते। Hello hi, welcome to Testbook super coaching. उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया, कुशल मंगल, मस्त कलंदर। ठीक है, चलते हैं सेशन को आगे कंटिन्यू करते हैं। कल जो सीखा उसी को आगे बढ़ाते हैं। मैं बढ़िया हूँ रोमिया जी, आप सुनाइए। Shantanu Mondal, good evening, very good evening. आप सबका स्वागत है सुपर कोचिंग में। ठीक है, चलिए बातें करते रहेंगे बीच बीच में, अभी पढ़ाई शुरू कर देते हैं। कंप्यूटर जी, कल से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन बच्चों से प्रैक्टिस करा लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक है कंप्यूटर जी, कंप्यूटर जी कह रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर कर दो बच्चों। मैं बढ़िया जी, बढ़िया। भावना, क्वेश्चन स्क्रीन पर है, कल जो बातें करके गए थे उसी से लिंक्ड एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। Length of a rectangle is increase by four percent, breadth is increase by ten percent, find the percentage change in area. Good evening हमारी प्यारी मैडम, तुमने मुझे <laughs> गुड इवनिंग जी। क्वेश्चन आ गया स्क्रीन। उपेंद्र राज व्लॉग्स, क्वेश्चन करिए। ये प्यारी title. <laughs> Length of a rectangle is increased by 4%, breadth is increased by 10%. Find the percentage change in area. Please find it. अरे अरे अरे, आंसर्स की बौछारें आने लग गई हैं। कल जो सिखाया गया था उसी से लिंक्ड क्वेश्चन है। उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे इस क्वेश्चन पे। आइए जरा बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की। सुनिएगा, मैंने आपको क्या सिखाया था। जब भी आपको ये महसूस हो रहा हो कि कोई दो चीज़ों की प्रोडक्ट से कोई तीसरी चीज़ बन रही है, जैसे कि आप जानते हैं कि लेंथ इंटू ब्रेड्थ किसी भी रेक्टेंगल का एरिया होता है। इसने बोला लेंथ को चार परसेंट बढ़ा दीजिए, ब्रेड्थ को दस परसेंट बढ़ा दीजिए, एरिया में चेंज क्या होगा ये पूछ रहा है। यही पूछ रहा है ना, यही पूछ रहा है ना? ओके ओके ओके, जल्दी बताइए, यही पूछ रहा है ना? तो मुझे ये बताइए कैसे करना सिखाया था मैंने कल आप लोगों को। ओवरऑल चेंज निकालने के लिए x plus y plus x y by hundred percent आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब जल्दी से इसको यूज करके आंसर कर दीजिए। कल से जुड़ा हुआ एक प्रैक्टिस क्वेश्चन हो गया ये, है ना। आप लोगों ने इसको इस तरह से जल्दी जल्दी हैंडल कर लिया होगा और यहाँ पे आपने लिख दिया होगा इसको टू बाय फाइव और आंसर आपका आ गया होगा fourteen is to two by five percent.
आपके क्वेश्चन का आंसर सेकंड ऑप्शन आ गया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। मैं बढ़िया हूँ संध्या, आप कैसे हो? गुड इवनिंग जे जे। कल वाला ही क्वेश्चन था, डाटा अलग था, एक प्रैक्टिस क्वेश्चन हो गया। आज हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, इन चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं विद न्यू क्वेश्चंस, ठीक है। ये आपको दिमाग में रखना है, जब भी कोई दो चीज़ों की प्रोडक्ट से कोई तीसरी चीज़ बन रही है, दो में चेंज बोल के ओवरऑल चेंज पूछ ले, we can do like this, ठीक है। यस, आपने वैल्यूज पुट करनी थी, वैल्यू पुट कर दी, चार प्लस दस प्लस चार इंटू दस बटे सौ, मैंने आपके सामने ही सोल्व किया है ना। साधना जी नमस्ते जी, नमस्ते, बहुत बढ़िया। आगे बढ़े, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। वीरा, वीरा को पक्का पक्का लर्न हो चुका है। आज एक नया क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ठीक है, थोड़ा चेंज करते हैं, पैटर्न्स बदलते हैं। ध्यान से इस क्वेश्चन को रीड करिए और इसका आंसर करिए। Income of a man is twenty eight thousand, आराम आराम से पढ़ना, दिमाग पूरा यूज करते हुए। फोर्टीन थाउजेंड ही स्पेंड्स, उसका इनकम सात परसेंट बढ़ गया, स्पेंड बढ़ गया ग्यारह percent. Find the percentage change in savings, बताएं। बढ़िया जी बढ़िया, लाइक शेयर कर दीजिए सेशन को और इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से कर दीजिए। एक आदमी की इनकम ट्वेंटी एट थाउजेंड है, फोर्टीन थाउजेंड उसमें से वो स्पेंड कर देता है, उसकी इनकम सात परसेंट बढ़ गई, एक्सपेंडिचर ग्यारह परसेंट बढ़ गया, चेंज इन सेविंग बताएं। हम्म, सोचो करो, इस क्वेश्चन का आंसर करिए जल्दी जल्दी। पवन फटाक से करने को मांगता। खुशी देव, वीरा, ऋषि, सुनील, बताइए यार। गुड इवनिंग जी, मैं बढ़िया। कोनिका जी, राजकमल बताइए। देखो मैं आपको क्वेश्चन समझाती हूँ, आराम से समझते हैं, एक मैं एक आप, ऐसे चलाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को, क्वेश्चन बोल रहा है एक आदमी की इनकम अट्ठाईस हजार है, जिसमें से वो चौदह हजार खर्च कर देता है, ठीक है। आइए पवन इस क्वेश्चन को देखते हैं कैसे सोल्व करना चाहिए। यहाँ पर साफ साफ हमारी जिंदगी से जुड़ी हुई एक बेसिक सी बात है, हम सब जानते हैं हमारी इनकम, एक्सपेंडिचर और सेविंग का क्या लेना देना होता है। हम सब जानते हैं, हम कमाते हैं, उड़ाते हैं, हम बचाते हैं, यही हमारी जिंदगी का नियम है। पैसा कमाएंगे तो खर्च भी होगा, बचाएंगे भी। अब यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, एक आदमी अपनी इनकम क्या बता रहा है, अट्ठाईस हजार। नजर मत हटाइएगा। आपने कहा अट्ठाईस हजार कमाने वाला चौदह हजार उड़ा देता है तो डेफिनेटली चौदह हजार बचाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना। अगर आप अट्ठाईस हजार कमाते हैं, चौदह हजार खर्च करते हैं, चौदह हजार बचाते हैं। अब कहता है इनकम बढ़ रही है भाई की सात परसेंट, इनकम सात परसेंट बढ़ रही है, खर्चा बढ़ रहा है भाई का ग्यारह परसेंट। आपसे बोल रहे हैं सेविंग में चेंज बता दीजिए, कितना सेविंग में चेंज आएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनाने वाले ने एक बड़ी चालाकी करी है, उसने जान करके ये डाटा दिया है।
ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दिखाती हूँ, इससे अगला देखना आप लोग। इस क्वेश्चन में देखिए, इसमें डाटा नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, ध्यान से सुनना, ठीक है। क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। Heena spends 80% of her income, यहाँ पर वैल्यू नहीं दी हुई इनकम एक्सपेंडिचर की, क्वेश्चन बिल्कुल सेम। इनकम बढ़ गया 30%, खर्चा बढ़ गया 25%, सेविंग में चेंज बताओ। क्वेश्चन का आंसर इसका भी आएगा, चार ऑप्शन बड़ी इज्जत से दिए हुए हैं। तो फिर यहाँ पर डाटा देके क्या करवाना चाहता है, तुम्हें गुणा भाग में फंसाना चाहता है। तुम गुणा भाग में फंसना मत, ठीक है। तुम क्या करो, नंबर्स को अपने हिसाब से घुमाओ। अब इस क्वेश्चन में तुम्हें यह पता है कि अगर तुम कमाते अट्ठाईस हजार हो, उड़ाते चौदह हजार हो, बचाते चौदह हजार हो, तो तुम ये डाटा यूज ही मत करो। तुम इस डाटा की जगह ये सोचो कि अट्ठाईस हजार में से चौदह हजार गया, चौदह हजार बचा, इसका मतलब दो में से एक गया, एक बचा। अट्ठाईस हजार चौदह हजार पे गुणा भाग करोगे, टाइम ज्यादा खपेगा। तुम्हें ये तो समझ में आता होगा, मैं अगर अट्ठाईस हजार कमा के उसमें से चौदह हजार उड़ा देता हूँ, चौदह हजार बचाता हूँ, तो मैं ऐसे सोच सकता हूँ दो रुपए कमाता हूँ, एक रुपये उड़ाता हूँ, एक रुपये बचाता हूँ। अब अपनी सहूलियत के हिसाब से दो जीरो सात में टेकने से ये फायदा हो जाएगा, जब percentage लगाओगे तो कैलकुलेशन कम से कम होएगी। इसने बोला मैं इनकम को बढ़ा रहा हूं, मेरी आय, कंपनी मेरे से, मेरे काम से खुश होके मेरी आय बढ़ा दी, कहती है दो सौ पे तेरी इनकम को सात परसेंट बढ़ा देते हैं, चौदह रुपए इनकम बढ़ा देते हैं। दो सौ का, दो सौ का सात परसेंट चौदह होता है ना, आपको सोल्व तो करना आ जाएगा ना, सात परसेंट ऐसे करके परसेंट से दो जीरो उड़ाएंगी, फोर्टीन बना। खर्चा कितना बढ़ गया, नजर नहीं हटाने का, खर्चा कितना बढ़ गया, कहता है खर्चा ग्यारह परसेंट बढ़ा दो। मैंने कहा जी घर खर्चा भी बढ़ा देते हैं, सौ पे तो percentage ही वैल्यू होती है, सौ का ग्यारह परसेंट ग्यारह होता है। देख रहे हो ना, राम राम जी राम राम। क्वेश्चन ने बोला, कई बच्चे क्या करते हैं, नई आय लिख देते हैं कि दो सौ चौदह हो गई होगी, नए खर्चे को एक सौ ग्यारह लिख देते हैं, ठीक है, और फिर नई बचत निकालते हैं। मैं पहले दो सौ रुपए कमाती थी, आज मैं चौदह रुपए ज्यादा कमाने लग गई, मेरी कमाई दो सौ चौदह हो गई। पहले मेरा खर्चा सौ था, अगले इस महीने एक सौ ग्यारह रुपए खर्च हो गए, बताओ मैंने कितना बचाया। तुम बोलोगे घटा के देख लो, एक सौ तीन बचाया। कितना बचाया वीरा जी? मैंने कहा दो सौ चौदह में से एक सौ अगर ग्यारह मैं उड़ा देती हूँ, खर्च कर देती हूँ, तो एक सौ तीन ही बचाऊंगी। क्वेश्चन बोलता है बता तेरी सेविंग में चेंज कितना है, मतलब सेविंग कितना बढ़ गई percentage में या घट गई कितना। तुलना हमेशा प्रीवियस वैल्यू से होती है, आपकी जिंदगी की तुलना आपके पास से की जाएगी। आप सौ रुपए कमाते बचाते थे, आज से एक सौ तीन बचा रहे हो, तो तीन रुपए पहले से ज्यादा बचाने लग गए। तीन सौ का कितना परसेंट होता है? तीन परसेंट। कितना परसेंट सेविंग बढ़ गई? तीन परसेंट। तुलना किससे होती है? हमारे पास से। हमने कल से कितना अच्छा किया, सौ रुपए कल बचाती थी, एक सौ तीन आज बचा रही हूँ, तीन बढ़ गई मेरी बचत सौ पर।
ठीक है, या तो ऐसे, या फिर अपना टाइम यहां बचाना है ना तो ये मत लिखो, मत लिखो, सिर्फ ये सोचो कि अगर आय चौदह बढ़ी है तो खर्च प्लस सेविंग की वजह से बढ़ी होगी। चौदह बराबर ग्यारह प्लस तीन के कर दीजिए आप लोग कि मेरी आय अगर चौदह बढ़ी है तो खर्च प्लस सेविंग की वजह से बढ़ी होगी, तो डायरेक्ट समझ जाओ कि चौदह को ग्यारह प्लस तीन के बराबर लिखा जाएगा। अब डायरेक्ट कर दो कि सेविंग तीन बढ़ गई सौ पर, बोल दो तीन परसेंट सेविंग बढ़ गई है। समझे कि नहीं समझे जल्दी बताओ। बात दिल में उतर गई आप सबके? भूषण महाजन जी, पवन शाइन, सबको समझ में आ गया ये प्रश्न? यस बोल दीजिए। पक्का क्लियर कट समझ में आ गया? अब ऐसा ही एक क्वेश्चन आप करके दिखा सकते हो क्या? सिलेक्टिव क्वेश्चन जो आपको देखने को पेपर में मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए राधे राधे। पक्का पक्का ना दिल में उतर गया ना तीन परसेंट कैसे आया? अगर आपके ये पल्ले पड़ गए, आप अच्छे बच्चों की तरह जल्दी से इस क्वेश्चन को निपटा दो। ओके है, एक क्वेश्चन नहीं, मैं ऐसा से दो क्वेश्चन कराऊंगी, जल्दी से करना, क्लियर है। चलो भावना इसको करके दिखा दो। हुण इन्नू दसो जी, लेट नहीं होना शंकर जी, लेटम लेट नहीं। मैं लेट हुई क्या? मैं कहीं लेट नहीं हुई। <laughs> चलो बहुत बढ़िया, खुशी देव ध्यान से करना है। गुड़िया इसका आंसर बताओ। हीना अपनी इनकम का 80 परसेंट स्पेंड करती है, हीना की इनकम 30 परसेंट बढ़ गई, हीना का खर्चा 25 परसेंट बढ़ गया, बताओ हीना की सेविंग में प्रतिशत बदलाव कितना होगा? मैथ्स परफेक्ट कर दूंगी, आपको रोज आना पड़ेगा। एक ऐसा थॉट प्रोसेस बन जाएगा आपका थोड़े दिनों में, आप समझने लग जाएंगे चीज़ों को खुद ही। लेकिन हर चीज़ टाइम लेती है। एकदम से अगर ज़िंदगी में सब कुछ होने लगता तो इंसान एक दिन बैठा अगले दिन बन गया, सिलेक्शन हो गया, आपको पता है मेहनत लगती है। इसको सारे ट्राई करेंगे, तसल्ली से ट्राई करेंगे, ध्यान से करना है, तुक्काबाजी मत करना। देखो यार अपनी मर्जी से। हीना 80 परसेंट खर्च करती है। जब 80 परसेंट कोई चीज लिखी होती है तो तुम्हारे दिमाग में कोई भावनाएं तो पैदा होंगी ना। 80 पर 100 खर्च करती है, उसको बोल के देखो। जब तुम बोल के देखोगे ना अस्सी परसेंट खर्च करती है, अस्सी परसेंट खर्च करती है, एक बार और बोल के देखो, अस्सी परसेंट खर्च करती है, सेंट मतलब सौ, अस्सी खर्च करती है सौ में से। हीना एक लड़की है जिसकी कमाई सौ रुपए है और हीना उड़ा देती है अस्सी रुपया, तो बचाती होगी बीस रुपए। ऐसे लिख दो, लिख दिया, चार पांच भी लिख सकते हो, सौ आसान है, सौ लिख दो। कहता है हीना की आय बढ़ गई तीस परसेंट, हीना तीस परसेंट आय बढ़ा रही है, यानी कि सौ का तीस परसेंट तो डायरेक्ट तीस ही होता है, इनकम इसकी तीस बढ़ जाएगी, खर्चा पच्चीस परसेंट बढ़ा रही है।
खर्चा 25% बढ़ा रही है, ठीक है, 25% बढ़ेगा किस पर? कोई चीज किस पर बढ़ेगी? जितनी होएगी। मैंने बोला मेरी हाइट 20% बढ़ गई, अरे मेरी हाइट पे ही तो बढ़ेगी, अगर खर्चा बढ़ रहा है तो खर्चे का ही तो 20-25% निकालूंगी, 80 का 25% कैसे निकालूं? क्या 80 का 25% 25 बैठेगा? 25% सिर्फ 100 का ही 25 होता है, बाकी किसी का 25% 25 नहीं होता, निकालना पड़ता है। 80 का 25% निकालने के लिए मैंने कहा मेरे को 25% का पता है, एक चौथाई होता है। अच्छा अब समझ में आया कि 80 का 25% 25 नहीं 20 होता है, ठीक है। तो खर्चा बहन जी का कितना बढ़ गया? 25%, यानी कि 20 बढ़ गया। 30 रुपए आय बढ़ी है, 20 रुपए खर्चा बढ़ा है, ये खर्चा 20 बढ़ा, आय 30 बढ़ी, इसका मतलब बाकी सारा योगदान इसके सेविंग का है, सेविंग 10 बढ़ी है। 10 रुपए सेविंग बढ़ गई, पहले 20 रुपए सेव करती थी अब 30 करती होएगी। पहले ये लड़की, राधिका वीरा जी गुड इवनिंग, पहले ये लड़की दस बीस रुपए सेव करती थी, अब 10 रुपए ज्यादा सेव करने लग गई, मतलब प्रेजेंट निकालोगे तो 30, क्योंकि चेक कर लो ये 100 हो जाएगा 130, पर काहे टाइम वेस्ट करूं मैं, 10 रुपए, अगर मैं 20 रुपए की जगह 30 रुपए बचाने लग जाऊं तो मेरी सेविंग 10 बढ़ गई। मैं दुनिया को क्या बोलूंगी, देखो मैंने 10 ज्यादा सेव करना शुरू कर दिया 20 पर, मैंने सेविंग 50% बढ़ा दी है, 50% बढ़ा दी है। कहाँ है ये? इंक्रीज बाय 50, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। मैंने अपनी सेविंग 50% बढ़ा दी है, क्योंकि तभी तो बोल सकती हूँ कि 20 पर 10 बढ़ा दी है, 20 का 10 क्या होता है? 50%। ये महसूस होनी चाहिए चीजें, रट्टा नहीं होना चाहिए, समझ आनी चाहिए। यहाँ अंदर जो दिल कहाँ होता है, जहां भी होता है वहां जानी चाहिए, ठीक है। दिल के अंदर बिल्कुल तीरम तीर पार हो जाना चाहिए। हाँ चले, वेरी गुड। कंप्यूटर जी नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर लाइएगा एक बार प्लीज, आप इस टेलीग्राम से जुड़ जाइए ताकि अपकमिंग क्लासेस में भी आप जो मेरे साथ आ सके और चीज़ों को सीख सके, ठीक है। नेहा को समझ में आ गया, कोमल को समझ में आ गया, खुशी को समझ में आ गया, सारे बालकों को समझ में आ गया, बल्ले बल्ले हो गई जी, ठीक है। रोहतास जी स्कैन कर लीजिएगा जो अभी तक टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं, नहीं तो सर्च करिए क्वांट्स बाय गोपिका टेस्ट। आया समझ में? पक्कम पक्का, वेरी गुड। अब ऐसा ही एक और क्वेश्चन मैं आपको देती हूँ, ठीक है। अगर मेरे पास एक सेम सेम क्वेश्चन है तो आप वो करके दिखा देना, ठीक है। वैसे मैंने डाला दो ही होगा इस पर, है ना, एक जैसे दो ही डालूंगी, इतने सारे एक ही पैटर्न पर करने का क्या फायदा, आप प्रैक्टिस खुद भी कर लोगे उस पर, ठीक है। अब मैं आपको एक और पैटर्न पर लेके चलती हूँ। तैयार हो ना तुम सारे? चलो तैयार हो, करें अगला पैटर्न शुरू, ठीक है। चलिए एक एक जैसे दो दो क्वेश्चन प्रैक्टिस से आपको एक अच्छा आइडिया हो जाएगा, है ना। चलो अब मैं आपको लेके चल रही हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया पर जहां से क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है। वेन डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन देखे हैं तुमने? बहुत आते हैं, फेवरेट क्वेश्चन है। वेन डायग्राम मतलब वो वाले क्वेश्चन नहीं होते, मुझे इंग्लिश पसंद है, इसको हिंदी पसंद है, दोनों भाषा पसंद करने वाले इतने हैं, हंड्रेड परसेंट पेपर में देखने को मिलता है। CSAT का फेवरेट टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है।
चलिए आओ जी खेलते हैं। एक क्वेश्चन सामने लेके आऊंगी, फिर आपके माइंड में एक ऐसा तरीका डाल दूंगी कि आपको क्वेश्चन को पढ़ के घबराहट ना हो कि ये क्या पूछ लिया। चलो चलो शांतनु, शांतनु ये रहा क्वेश्चन, एक बार आप अपनी तरीके से ट्राई करो इसको, मानसी ध्यान से करना, योर फेवरेट क्वेश्चन है। चलो ये आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है, अपना जी जान मेहनत करना, मैं जो बातें बोलूंगी उसको ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन कभी नहीं अटकेंगे फिर तुम्हारे। नब्बे परसेंट स्टूडेंट्स इंग्लिश में पास हुए, पिचासी परसेंट मैथ्स में पास हुए, डेढ़ सौ स्टूडेंट दोनों सब्जेक्ट में पास हो गए। ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जो फेल में फेल हुआ हो। अच्छा, बड़ी इंटेलिजेंट क्लास है। No student failed in both the subjects. Find the total number of student. <laughs> Ma'am क्या मैं होम पर रहकर यूपीएससी की प्रिपरेशन कर सकता हूँ? दिल्ली की जान जरूर, ये तो आप पे डिपेंड करता है यस ड्रीमर जी। इसके बारे में मैं आपको एग्जैक्टली यही बोल सकती हूँ कि ये आपकी आपकी कैपेबिलिटीज पर है कि आप ऑनलाइन क्लासेस देख के कंफर्टेबल है या नहीं है, ठीक है। <clears throat> आजकल बहुत कोरोना के टाइम पर बहुत बच्चों ने घर बैठ के सपने पूरे कर लिए, जानते हैं आप भी ना, है ना। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप आप कैसी लाइफ जी, मतलब पढ़ाई में आपको कैसा लाइफ चाहिए, ऑफलाइन टाइप या फिर ऑनलाइन से आपका काम चल जाएगा। अच्छे अच्छे टीचर्स हमारे पास हैं, ऑनलाइन पढ़िए आप, ठीक है। मैं तो ये रेफर करूंगी, टाइम बचाना है, मनी बचाना है, ठीक है, तो ऑनलाइन बेस्ट है। हेलो बीनू चौधरी जी, बताइए जी, ओ आंसर आ चुके हैं जी, वधिया जी वधिया। हुण दसो किवें किता आपने ये क्वेश्चन बनाया कैसे? मैं आपको कुछ बातें बताऊंगी पहले, ये क्वेश्चन तो चलो बन भी गया होगा बड़े आराम से। सबसे पहले मेरी बातों को ध्यान से सुनना। ऐसा क्वेश्चन ट्रेंड में चलता है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला percentage का एरिया है ये, हद से ज्यादा वेन डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आप मेरी बात को सुनो, आप ना अपनी कॉपी में ना एक डब्बा बना दो, उसमें ना दो गोले बना दो, ऐसे बना लो, अभी सीखना मेरे से ध्यान से, ठीक है। ये डब्बा गोला, इसमें ना बंद बंद एरिया देखो कौन से है, बंद क्लोज्ड पार्ट कितने हैं, चार है। मैं बताती हूँ कौन कौन से। बिंदु लगाई, बिंदु लगाई, बिंदु लगाई, बिंदु लगाई, चार हिस्से हैं। ये चार मिलके हंड्रेड बनते हैं, ठीक है I S dreamer जी, ये चार मिलकर हंड्रेड बनते हैं, चार हिस्से हैं। आप बोलोगे चार, मैंने कहा ये चांद, ये चांद, बीच में जो है और ये बाहर, ठीक है, ये मिलकर हंड्रेड परसेंट बनते हैं। और इसमें नाम सुनना ध्यान से, कोई दो भाषा हो सकती है, फूड वाला क्वेश्चन अभी आएगा, फूड का हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, मूवीज के ऊपर हो सकता है, ठीक है। तुम्हें इंग्लिश मूवीज पसंद है, मुझे हिंदी मूवीज पसंद है, इस टाइप से हो सकता है, कोई भी दो चीज की चॉइस हो सकती है, ठीक है। अब देखो ये जो हिस्सा होता है ना इधर वाला, ये ओनली का हिस्सा होता है, जिनको सिर्फ एक चीज पसंद है। जैसे कि मैंने कह दिया कि मेरे को सिर्फ चाय पीना पसंद है, एग्जाम्पल के लिए, एक्चुअल में I am coffee lover, ठीक है, मेरे को सिर्फ चाय पीना पसंद है। और आप में से कोई है जिसको सिर्फ कॉफी पीना पसंद है, ओनली कॉफी। लेकिन कुछ ऐसे भी तो लोग होंगे ना जिन्हें टी और कॉफी दोनों जमता है, कुछ भी आने दो पीने से मतलब है, ठीक है। और कुछ ऐसे होंगे जिन्हें टी और कॉफी को छोड़ के मतलब दोनों ही नहीं पसंद, वो इस जोन में आते हैं, हमें कुछ नहीं पसंद, हम दुनियादारी से परे हैं। समझ में आ गया? ऐसे चार चार डब्बे बना दिए मैंने, ठीक है। अब आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, ये मिलकर हंड्रेड बनते। कई बार ऐसा होता है कि ना करने वाला कोई बंदा ही नहीं है, ठीक है, ये हट जाता है, फिर बाहर वाला ब्लॉक हटा दो, बंदा सोचता है कुछ तो मिले, चाय मिले, कॉफी मिले, मर जाऊंगा यार, इससे अच्छा कुछ तो मिले, पहाड़ों में जाके रह लोगे क्या बिना चाय कॉफी के, चाहिए होगा ना कुछ ना कुछ तो। मतलब ऐसा कोई भी नहीं है जिसको कुछ ना पसंद हो, वो हटा दो फिर बाहर का डब्बा, फिर बाहर के डब्बे को बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। चलो फिर हम दो डब्बों में ही कहानी को खत्म कर देंगे। आ जाओ जी, पहली लाइन पढ़ते हैं। 90% स्टूडेंट पास्ड इन इंग्लिश, कहीं ओनली लिखा हुआ है क्या? हमें कुछ नहीं पसंद। हमें एक बात बताइए, लिखा हुआ है क्या ओनली? क्या 90% ओनली इंग्लिश में पास हो रहे हैं? ओनली वर्ड यूज नहीं है ना, तो मैं इस चांद में नहीं लिख सकती 90 को, मेरे को 90 को बाहर लिखना पड़ेगा। पिचासी परसेंट मैथ्स में क्या ओनली लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ, इसीलिए मैंने इंग्लिश ये मान ली और इधर वाला मैथ्स मान लिया, तो मेरे को पिचासी परसेंट को भी बाहर लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब मेरे दिमाग में परेशानी शुरू हो गई, ठीक है, मेरे दिमाग में पानी पानी कह रही हूँ, क्या कर रहे हो, पानी पूरी की बात कर रहे हो <laughs> मैंने कहा मेरे दिमाग में पानी आ गया। सुनिएगा, मेरे दिमाग में परेशानी शुरू होगी। मैंने कहा हाय राम, इस मैडम ने तो ये बताया था ये तीनों मिलकर सौ बनते हैं, लेकिन अगर मैं इन दोनों को जोड़ू ये तो एक सौ पिचहत्तर बन गए, ये तो बेड़ा गर्क हो गया। ये बेड़ा गर्क इसलिए हुआ है क्योंकि जब आप इसको जोड़ रहे हो और आप इसको जोड़ रहे हो तो ये बाबूजी दो बार आ चुके हैं। कितनी बार आ चुके हैं? दो बार आ चुके हैं, ठीक है। तो अगर मैं कहूं कि इन तीनों का सम सौ होता तो मैं कुछ गलत नहीं बोल रही। जैसे मैंने इसको एबीसी बोल दिया तो आप बोलोगे A plus B plus B plus C बन गया ना, इधर जोड़ा तो नब्बे, इधर जोड़ा तो पिचासी, दो बार बी शामिल हो गया। तो जब इसको जोड़ा तो एक सौ पिचहत्तर बन गया। आप बोलोगे हमें तो हमें तो ये बता दो बी कितना। मैंने कहा एक काम करो, तुम इनमें से सौ को हटा दो, क्योंकि A plus B hundred percent सौ है, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि बी कितना है। आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी कि बी पिचहत्तर परसेंट। समझे कि नहीं समझे?
बी पिचहत्तर, बीच वाला हिस्सा पिचहत्तर परसेंट है। बोलो समझ गए? तो इतना लिखने की जरूरत नहीं है, माइंड को समझ में आना चाहिए। एक सौ पिचहत्तर में से सौ उड़ाओ, ये हो गया पिचहत्तर परसेंट। समझे बीड़ू? क्लियर हो गया मानसी जी? <laughs> समझ में आया आप सबको? अब आप बोलोगे समझ में आ गया, मैंने कहा ये पिचहत्तर परसेंट तो लेकिन डेढ़ सौ के बराबर है ना। किसके बराबर है? डेढ़ सौ के बराबर। क्वेश्चन ने बोला था कि डेढ़ सौ बच्चे दोनों में पास हुए हैं। अगर पिचहत्तर परसेंट डेढ़ सौ के बराबर है तो आपको पता है ओवरऑल माल हंड्रेड परसेंट होगा। अगर ये दुगना है तो इसको भी दुगना कर दीजिए, कुल मिला के दो सौ बालक हो गए। कंसंट्रेशन यहीं रखिए, ठीक है कोमल? आपसे ये पूछा गया था बताओ कुल स्टूडेंट्स कितने हैं, तो आप बोलोगे कुल मिला के माल हो गया दो सौ, दो सौ आपका आंसर। क्लियर हम क्लियर हम? <laughs> तुम भी मेरी भाषा बोलने लग गए, समझ गए आप सब? चलो अगर आप सच में दिल के अंदर तक लेके जा चुके हैं मेरी बात, तो आओ अगला क्वेश्चन देखते हैं साथ साथ बनाइए। लीजिए विवेक जी, क्लियर ब्रो? <laughs> तुमने सारे मेरे वर्ड्स कॉपी कर लिए हैं, चीटिंग वालों। लीजिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, मानसी ध्यान से करना है। In a company sixty percent employees like pizza, साठ परसेंट को पिज्जा खाना पसंद है। आज ये खाने की बात हो गई है। Fifty percent of them like burger, movies नहीं है, जस्ट बर्गर है, मूवीज का क्या मतलब, ठीक है। While पंद्रह percent employees don't like junk food at all, पंद्रह परसेंट को जंक फूड ही नहीं पसंद। एक सौ पच्चीस एम्प्लॉयज ऐसे हैं जिनको बर्गर और पिज्जा जंक फूड पसंद है, बहुत बर्गर और पिज्जा पसंद है। आप बताइए उस कंपनी में कितने एम्प्लॉयज वर्क करते हैं, ठीक है। बर्गर खाना लिखना चाहिए, चलिए जल्दी से बताइए। <laughs> सब जगह सौ होगा, यस जिम्पी हंड्रेड परसेंट होगा, पूरा मिलके हंड्रेड होगा हमेशा। जिम्पी जी यही तो सिखाना है जी। क्वेश्चन का आंसर कर दो जी, बातें करने वालों क्वेश्चन का आंसर कर दो जी। अंकुश जी दस सौ जी, बिनू जी ए ए ए ए आंसर आ रहा है, दिस वन। लॉक लगा दूं तुम्हारे आंसर पे, अगर आंसर सही तो दस करोड़ इनाम, जो तुम्हारे अकाउंट में कब जाएंगे वो मुझे नहीं पता, लेकिन भगवान करे मेरे मुंह में घी शक्कर तुम्हारे जेब में आ जाए दस करोड़। जल्दी बताओ कैसे करोगे। इधर सुनो तुम सारे, डब्बा कर दो बंद, ठीक है। सबसे पहले डब्बा बनेगा कि नहीं बनेगा ये सोचा करो। क्या डब्बा बनेगा? आप बोलोगे जमा बनेगा, डब्बा बनेगा। क्यों बनेगा डब्बा? क्योंकि मोह माया त्यागे लोग शामिल है। पंद्रह परसेंट को जंक फूड नहीं पसंद, यानी ऐसे लोग हैं जिन्होंने मोह माया त्याग रखी है। तो यस बाहर एक डब्बा बनेगा, यानी डब्बे समेत कुल हंड्रेड परसेंट बनेगा, डब्बा बनेगा, डब्बा समेत कुल हंड्रेड परसेंट बनेगा। वन टू थ्री फोर ऐसे। अब मुझे ये बताओ पंद्रह परसेंट को अगर मैं रास्ते से साफ कर दूं, ये तीनों कहेंगे हमारा सम पिचासी परसेंट, क्योंकि मोह माया त्यागे हुए पंद्रह परसेंट लोग हैं जिनको कोई जंक फूड पसंद नहीं, ना पिज्जा खाते ना बर्गर खाते, कौन सी दुनिया से आए हैं इन्हीं को पता। ठीक है, अब इधर आ जाओ सारे, आ जाओ सारे आ जाओ। इस बार इन तीनों का सम, इन तीनों का सम सौ नहीं पिचासी है। ठीक है, आपने कहा साठ परसेंट पिज्जा खाते हैं, पचास परसेंट बर्गर, ये पी फॉर पिज्जा, ये बी फॉर बर्गर, इतनी बात दिल में उतर गई। आ जाओ जी, आ जाओ जी। ठीक है, अब मैं आपसे एक बात पूछूं, मैंने कहा इन दोनों को जोड़ूं तो एक सौ दस बन रहा है, तुम बोलोगे ना मैडम ना, पिचासी बनाओ मैडम, पिचासी बनाना पड़ेगा। मैंने कहा वो पता है क्यों नहीं बन रहा, क्योंकि बीच वाला दो बार आ रखा है, एक बार घटा लेते हैं, घटा लेते हैं, कितना बनेगा घटाने पर? आप बोलोगे पच्चीस परसेंट। कितना बनेगा? पच्चीस परसेंट बनेगा। मेरी बात यहां तक समझ में आई? अगर ऐसा समझ में आ रहा है तो बोल रहा है एक सौ पच्चीस ऐसे एम्प्लॉयज हैं जो बर्गर और पिज्जा दोनों खाते हैं। मैंने कहा पच्चीस परसेंट की वैल्यू है एक सौ पच्चीस। आप बोलोगे ढूंढ क्या रही हो मैडम? टोटल एम्प्लॉयज ढूंढ रही हूं कंपनी के, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू ढूंढ रही हूं। ठीक है जी, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, सौ पंजे सौ, सौ पंजे पांच सौ। अब गलत आंसर करने वाले <laughs> तुम उस पंद्रह में नहीं हो, उस पंद्रह में कोई भी नहीं हो सकता। गलती बताएं। गुड इवनिंग जी सबको, गुड इवनिंग। मुझे ये बताओ तुमने गलती कहाँ की है? पांच सौ इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। कई बालकों ने चार सौ अस्सी बोला था, मैनू भी दसो जी चार सौ अस्सी किवें आ गया? इदा आंसर तो पांच सौ आऊगा। गलती बताओ, गलती पत, पता चली कि नहीं पता चली? जल्दी जल्दी जल्दी। जिम्पी, बुलेट राजा, खुशी देव, अक्षय अरोड़ा, रोमियो, जल्दी। <laughs> समझ गए, गलती पता चल गई। पहले बताओ गलती क्या की थी? अपनी गलती से जो सीख जाए वही तो हीरो है। सिकंदर वही तो कहते हैं ना, हारी बाजी को जीतना जिसे आता है। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट, समझ में आ गया? You didn't understand Girish ji, पूरी बात बीच में सुन, बीच में आए होगे ना, आपने पूरी सुनी नहीं होगी। पंद्रह परसेंट ने कंफ्यूजन कर दिया आपको। मैंने बोला था ना कि अगर दोनों ही पसंद ना करने वाले हैं तो उन्हें गोलों से बाहर रखो, उन्हें मोह माया त्यागा हुआ समझ के चलो। अब ये दुनिया का कोई क्वेश्चन ऐसा ट्राई कर लेना, तुमसे ना बने तो मेरा नाम बदल देना, मुझे दस करोड़ चाहिए। <laughs> चलो समझ तो आ गया ना? कोई ऐसी बात है जो लग रहा है तुम्हें ना समझ में आई हो? पहले मुझे ये बताओ समझ में आ गई बात सारी, अब मैं आगे जा सकती हूँ? दिल पे हाथ रख के बोलो समझ में आ गया। तो ये पता नहीं दिल विल कहाँ होता है। चलो नंबर की गलती हो गई वो अलग बात है, कोई बात नहीं। अब एक प्यारा सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा।
ठीक है, एक शानदार क्वेश्चन है, मास्टर स्ट्रोक क्वेश्चन है। मुझे आपका तरीका देखना है उस क्वेश्चन करो, ध्यान से करना, बीच बीच में एक पंच क्वेश्चन आना चाहिए ना। चलो करो इसको। कॉपी मार रहे हो आंसर्स को, शर्म नहीं आती तुम्हें? यही दिन देखने रह गए थे, मेरा नाम ना डुबा देना। On a test, on a test consisting of 250 questions, John answered 40% of first 125 questions correctly. What percent of other 125 questions does she, she need to correctly answer to get her grade on the entire exam to be 60? ये करके दिखाइए। <laughs> लेफ्ट में है। <laughs> अपने दिल पे हाथ रखनी है, सच बताना है, झूठ भगवान की कसम खानी है। आंसर करिए, सेशन को लाइक शेयर करिए। विवेक जी बताइए। <laughs> I know यार, मैं वो मैं हंसी मजाक में बोल रही हूँ, बताओ मेरे को इतनी नॉलेज तो होएगी ना, मैं तो हंसी मुझको सोचो मैडम को इतना ही नहीं पता, बता रहे हैं सारे बिठा के मेरे को। बताओ रक्षिता, इसका आंसर बताओ, क्वेश्चन पढ़ो आंसर करो। Very good question, it is very good question. आपको पता है ये इनकम एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन जैसा ही है, अगर तुमने इसको ढंग से कर दिया मैं तुम्हें मान जाऊंगी। वो तरीका लगा के बताओ जो वर्ड बेस्ट है। देखो क्वेश्चन पता क्या कह रहा है, एक टेस्ट हुआ, एक पन्ना ले लेते हैं, कोई भी पन्ना ले लो, ये पन्ना है, चलेगा, ये पन्ना है, ठीक है। मेरे को टेस्ट दिया किसी ने, ठीक है, मेरे को किसी ने टेस्ट दिया, ये पन्ना है, ये पन्ना है, ठीक है जी। इस पन्ने पे 125 क्वेश्चन है, पीछे वाले पन्ने पे 125 क्वेश्चन, टोटल 250 क्वेश्चन की बात है, ठीक है जी। मैंने पेपर दिया, कोई नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं हो रही, पहले पन्ने पे 125 क्वेश्चन, दूसरे पन्ने पे 125, कुल मिला के 250 प्रश्न। आपने कोई वैल्यू की बात तो नहीं करी, बातें आपने percentage में की है। जहां बात percentage में होती है डाटा की जरूरत नहीं पड़ती। अब देखो हम इस पे जादू करेंगे, द वर्ड बेस्ट जादू करके दिखाती हूँ। अभी तो मैं एलिगेशन भी सिखाऊंगी। सुनो, मैं आपकी जगह बैठी होती ना, आपने मेरे को बोला पहले पन्ने पे मैडम आपने 40% सही किए हैं, मतलब पहले पन्ने पे 125 क्वेश्चन थे लेकिन मेरे उनमें से सिर्फ 40% सही हुए हैं। दूसरे पन्ने पे मालूम नहीं मैंने कितने सही किए हैं, लेकिन अगर मैं 250 क्वेश्चंस को देखूं ना तो मेरे सही बैठ रहे हैं 60%। सही है ब्रो? वर्ड बेस्ट तरीका बताना है जिम्पी जी। तो जिम्पी वर्ड बेस्ट तरीका ये होगा, डोंट यूज दिस गंदे गंदे datas, use like this, one is to one equals to two. अगर आपको कैलकुलेशन कम से कम समय में करनी है तो डाटा को अपने हिसाब से घुमा दो, जहां percentage टाइप क्वेश्चंस हो।
नहीं रवि, यही तो नहीं ना, ऐसे तो सारे ही कर लेंगे, फिर मेरे होने का क्या फायदा। ठीक है, मैंने कहा इतना तो समझते होगे one is to one is to two का रेशियो बैठ गया, तो इसका मतलब अगर पहले पन्ने पे सौ क्वेश्चन है, दूसरे पे सौ क्वेश्चन है, तो ओवरऑल दो सौ हो गए। अब देखना यूं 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 पेन चलेगा, पहले पन्ने के चालीस परसेंट सही किए यानी कि चालीस सही किए, ओवरऑल साठ परसेंट सही किए। भगवान की कसम खा के बताओ दो सौ का साठ परसेंट क्या होता है? दो सौ का साठ परसेंट क्या होता है? दो सौ का साठ परसेंट होता है एक सौ बीस। मेरे को कुल मिला के एक सौ बीस क्वेश्चन सही करने हैं, चालीस हो गए हैं, एक सौ बीस करने, अस्सी का सफर और तय कर देती हूँ, अस्सी ठीक कर दूंगी दूसरे पन्ने में से। पहले पन्ने पे मैंने कहा सौ क्वेश्चन, दूसरे पन्ने पे सौ क्वेश्चन, कुल मिला के ढाई सौ हो गए। पहले अब एक बात बताओ, सौ पे तो सब चीजें आसान हो जाती है। आप बताओ अपने अपने मन से पूछो कि एक सौ पच्चीस का चालीस परसेंट निकालना आसान है कि सौ का चालीस परसेंट निकालना आसान है? आप बोलोगे मैडम सौ का आसान, सौ का चालीस परसेंट चालीस होता है, कुल मिला के आगे पीछे दो सौ प्रश्न हो गए, दो सौ का साठ परसेंट एक सौ बीस होता है। आप बोलोगे मैडम जी सेकंड पेज पे अस्सी ठीक करने पड़ेंगे। अब कोई भी कोई भी बिना पेन के बता सकता है कि अस्सी क्वेश्चन सौ में से कितना प्रतिशत होते हैं। क्वेश्चन आंखों आंखों में खत्म हो जाता, पेन ही ना चलता या कम से कम पेन चलता। आपने एक सौ पच्चीस को यूज करके आंसर किया, टाइम बर्बाद होएगा। अब इधर देखो, मैंने कहा अस्सी क्वेश्चन सही कर रही हूँ सौ में से, तो कोई भी बोलेगा मैडम अस्सी तो सौ का अस्सी परसेंट ही होता है, सौ पे तो हर चीज उतनी होती है जितनी पूछ रखी होती। खत्म। बात उतरी मन में या फिर इधर उधर कहीं रास्ते से टप गई? बोलो, ये तरीका समझ में आया आप लोगों को? हाँ या ना? सच बोलना, अगर तुम्हारे ऊपर से टप गया दिमाग के कहीं से भी तो बता दो। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब मैं आप लोगों को इस पर एक और फंडा बताती हूँ जो आप इसको यूज कर सकते हो एक और तरीके से, ठीक है। ये सब चीजें हटा दो, आप इसे नॉर्मल एवरेज की तरह टैकल कर सकते हो। अब देखो ये चीज समझना, मैं आपको धीरे धीरे एलिगेशन पे भी ले चलूंगी। अब आप इसको लिखने का प्रेजेंटेशन वे देखो, नजर मत हटाना, नहीं हटाओगे ना, सुन रहे हो ना सारी बातें, सुन तो रहे हो ना मेरी बातें, थोड़ा सा ध्यान से, ठीक है। हर क्वेश्चन को समझो, करो। मैं आपको एक बात बता देती हूँ, इतना लिमिटेड सा कॉन्सेप्ट है, एक बार वो माइंड में चला गया ना, क्वेश्चन लैंग्वेज बदल लेगा। अगर आपको थोड़ा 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 विजुअलाइज हो रहा है ना, तो ये इनकम एक्सपेंडिचर जैसा ही क्वेश्चन था, आय खर्च बचत वैसा वैसा ही था। वहां पे भी मैंने डाटा बदला था ना, अट्ठाईस हजार चौदह हजार चौदह, बिल्कुल वही है, सिर्फ भाषा बदली है। तो एक बार कॉन्सेप्ट पकड़ में आ गया, फिर क्वेश्चन दुनिया की कोई भी लैंग्वेज बना के आ जाए, आप बनाने लग जाओ, ठीक है। अब देखो मैं इस क्वेश्चन को एक बड़ा प्यारा सा रूप दे रही हूं। देखो अगर मैं इसमें एलिगेशन की पिक्चर फिट कर दूं, मुझे पता है आपको एलिगेशन की ज्यादा नॉलेज नहीं होगी शायद, लेकिन मैं अगर आपसे ये बोलूं कि वन इज टू वन का रेशियो है, ध्यान से सुनना, थोड़ा सा आइडिया ले लो, सुन लो बस।
पहले मेरा मैथ से दिन खराब होता था, अब आपकी क्लास से स्ट्रेस फ्री होकर सोता हूँ। अरे मैंने भी आपकी जिम्मेवारी ली, आपको नहीं पता जब मैं इधर एक घंटा खड़ी होती हूँ ना तो मेरे दिमाग में बहुत कुछ चल रहा होता है, ठीक है। मैं किसी और बैच में कभी इतना मन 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 में एक बोझ नहीं फील करती, यार इन लोगों का, इन लोगों को वो चीज कंटेंट दे दे तू जो इनके काम आना है, कुछ भी अनाप शनाप ना हो, कुछ भी कम ना पड़ जाए, ठीक है। बच्चे विश्वास करते हैं तेरे पे, आपको नहीं पता। रुलाओगे क्या? सुनो बात सुनो, छोड़ो मेरे को ना इमोशनल मत किया करो, ठीक है। <laughs> ढाई सौ क्वेश्चन का बात हो रही है, मैं जो बता रही थी उस पर आती हूँ। एक सौ पच्चीस क्वेश्चन यहाँ, एक सौ पच्चीस क्वेश्चन यहाँ, ठीक है। वन इज टू वन का रेशो है, वन इज टू वन. पहले पन्ने पर चालीस परसेंट सही करने हैं, पहले पन्ने पर चालीस परसेंट सही। मुझे दूसरे पन्ने के बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन मुझे ओवरऑल साठ परसेंट सही करने हैं। आप बस इतना बता दीजिए कि अगर आप एक एवरेज वाली अप्रोच लगाएं तो बताइए वन इज टू वन का रेशो, थोड़ा थोड़ा एलिगेशन के अगर नॉलेज लगते हो, हर बच्चे को समझ में आता होगा। साठ में से चालीस गया बीस, एक बराबर बीस के, यहां बीस तब आएगा जब यहां अस्सी होगा, जब यहां अस्सी होगा। बोलो <laughs> बताओ, यहाँ अस्सी। ये चीज, ये पिक्चर किस किस को क्लियर हो गई? मैं एलिगेशन इनकम एक्सपेंडिचर में भी लगा सकती हूँ, लेकिन अभी नहीं, धीरे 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 ये चीज समझ में आई। जल्दी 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 जल्दी, अरे बोलो, बताओ रवि, ये पिक्चर क्लियर हुई किस किस को माइंड में आ गया? अच्छा एवरेज की तरह सोच लेता हूँ, एक एक का रेशियो है, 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 ठीक है ठीक है ठीक है। This was the best approach to solve this question. और ऐसे भी नहीं तो भाई एक काम और कर सकते, मैं आपको ज्यादा अप्रोचेज नहीं बताना चाहती, मैं आपकी इमेज क्लियर करना चाहती हूँ। चालीस एक कम चालीस, इसको एक्स मानूंगी तो अस्सी एक कम, मतलब यहाँ एक ही है ना, तो x percent equals to total question दो हो गए ना, दो इंटू अस्सी एक सौ साठ, मतलब आपको समझ में आ रहा है? एक सेकंड एक सेकंड बताती हूँ। पहले ये चीज क्लियर हो गई, ये चीज क्लियर हो गई, ये चीज क्लियर हो गई, हाँ बोलो ये चीज पक्की क्लियर है? तो एक इमेज, अपनी इमेज क्लियर करो इस चीज के लिए। देखो ऐसे सोचो कि वन इज टू वन का रेशो है, यहाँ चालीस परसेंट है, यहाँ तो मालूम नहीं, ओवरऑल अस्सी लाना है, तो एवरेज की लुक दे दो इसको, एवरेज की चालीस एक कम चालीस, इसको एक्स मान लो, बोलो एक्स परसेंट बटे में दो बराबर अस्सी, एवरेज की तरह कि बटे में दो उधर जाएगा, चालीस प्लस एक्स बराबर किसके हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताइए, चालीस ही था ना, ओवरऑल साठ ठीक करने हैं ना, सॉरी साठ लिखो ना, यहाँ साठ आएगा, इधर एक सौ बीस हो गया तो आप बोलोगे अस्सी, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे सारी बात बता दी, बेसिक तो पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है ब्रो, पिक्चर क्लियर हो गई होगी, ठीक है। कंफ्यूजन तो नहीं है ना कोई भी, ऐसा तो नहीं है मैंने ज्यादा कुछ बोल दिया। गुड क्वेश्चन, करो जल्दी करो।
चलो हाँ वो मैं अस्सी लिख दी थी, साठ था वहां पे, आई वॉज थिंकिंग कि अस्सी है, साठ था वो, आपको समझ में आ गया होगा क्या था, ठीक है। भावनाएं समझ में आनी चाहिए जी जी, ठीक है, भावनाएं तो सबको समझ में आ चुकी। लाइक शेयर कर दीजिएगा। ओके वीरा जी, चलो एक और प्यारा सा क्वेश्चन आ गया है। टू स्टूडेंट्स हैं, बहुत प्यारा क्वेश्चन, बड़ा स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, very good question. Two students हैं, एक पेपर देने बैठे हैं, ठीक है, पेपर हो गया, बच्चों आपस में बात कर रहे हैं, भाई तेरे मार्क्स मेरे मार्क्स से नौ ज्यादा है। One of them secure nine marks more than the other and his marks, his his किसके लिए लगा हुआ है, जिसके ज्यादा है। एक बच्चे के दूसरे बच्चे से नौ मार्क्स ज्यादा हैं and his marks were 56% of sum of their marks, the marks obtained by them are, ये कर दीजिए, एकदम perfect, very good Sandhya, it is a good question, it is very important kind of question. ऐसी स्टेटमेंट बहुत आती है पेपर्स के। द वर्ड बेस्ट अप्रोच लगा के मुझे इसका आंसर कर दीजिए। संध्या, कोमल, सुमन ध्यान से, वीरा जी ध्यान से करना है, सोच समझ के आंसर करने को मांगता हूं। बोलो मैं समझाऊं, पहले सेंस पकड़ लें क्वेश्चन की। देखो क्वेश्चन ये बोल रहा है, दो बच्चों के पेपर के मार्क्स की डिस्कशन चल रही है, जैसे आपने कहा आपके मार्क्स मेरे मार्क्स से नौ ज़्यादा हैं और आपके मार्क्स हम दोनों के मार्क्स का 56%। ये लाइन को पकड़ लो। जब भी तुम percentage का क्वेश्चन करते हो ना, जब भी तुम percentage का क्वेश्चन करते हो आराम से समझो, पहले वो परसेंट वाली बात को एक बार महसूस करो अपने अंदर। ये लाइन क्या बोल रही है, ये लाइन बोल रही है मेरे मार्क्स दूसरे से नौ ज्यादा है और मेरे मार्क्स, मेरी ही बात हो रही है, मेरे मार्क्स हम दोनों के मार्क्स का छप्पन परसेंट। आप प्लीज इक्वेशन बनाने की बजाय ऐसे चीजों को महसूस करना सीखिए, इनको समझने का प्रयास करें। वीरा जी एक मिनट रुक जाइए, हाँ आप ये भी सोच सकते हो, लेकिन वीरा नाइन का डिफरेंस तो यहाँ भी है ना, यहाँ भी नाइन का डिफरेंस है, सारी जगह नाइन का डिफरेंस है गुड़िया, सारी जगह नाइन डिफरेंस है। जान करके नाइन का डिफरेंस डाल रखा है ताकि आप ऑप्शन से ना कर सकें इसको, नहीं तो मैं आते ही ना बोल देती नौ का डिफरेंस ढूंढ लो। <laughs> सही बात नहीं है। इधर देखो, ये लाइन सबको समझ में आती है ना, वन वाला बच्चा है ना जिसका नाम वन है, उसके मार्क्स दो से नौ ज्यादा है और इसी के मार्क्स दोनों के मार्क्स के सम का छप्पन पर हंड्रेड है। मतलब मैं ये बोल सकती हूँ, देखना बड़ा प्यार से तरीका बताऊंगी, आपके मन के अंदर बैठ जाएगा। मैंने कहा इसके मार्क्स दोनों के मार्क्स का इस तरह से कुछ कहना चाह रहा है, ये ये चीज समझो। थोड़े छोटे छोटे नंबर कर लेते हैं, बड़े पे काम ही नहीं करते। इनको जितना छोटा कर सकते हो कर दो। तुम बोलोगे चार के पहाड़े का इस्तेमाल कर लेता हूँ, चौदह पच्चीस हो गया। अब देखो बस नजर नहीं हटनी चाहिए, नजर नहीं हटनी चाहिए।
अगर दोनों के मार्क्स 25 हैं तो भाई के मार्क्स 14 हैं। मैं ये ऊपर लाइन पढ़ी नहीं रही कितना अंतर है, मैं ऐसे सोच रही हूँ कि अगर मैं percentage के हिसाब से सोचूं तो पहले के मार्क्स 14 हैं, दोनों के मार्क्स 25 है, लेकिन पहले के मार्क्स अगर 14 हैं तो दूसरे के मार्क्स तो 11 हो रहे, 25 में से 14 के 11 हो गए। मैंने कहा इस हिसाब से तो दोनों के मार्क्स का जो रेशियो है वो 14 11 होना चाहिए। अगर कोई ऐसा ऑप्शन एक ही है जिसमें दोनों के मार्क्स, इक्वेशन मत बनाएं, इक्वेशन से तो बचाना है दोनों। देखो एक बात बता देती हूँ, अगर आपने इक्वेशन विक्वेशन खेला ना, आप कभी भी इन चीजों में परफेक्ट अपने आप को कभी नहीं महसूस कर पाएंगे। आपसे एक क्वेश्चन बनेगा, 10 नहीं बनेंगे, लेकिन आपने कॉन्सेप्ट पकड़ लिया, ठीक है, तो आप 10 में से 7-8 क्वेश्चन आराम से निकाल पाएंगे शुरू के फेज में, फिर तो 10 में से 10 भी बनेंगे। इधर देखो सारे के सारे, मैंने कहा 14 11 क्या है, आप बोलोगे 14 11 रेशो, रेशो कहाँ है 14 11 की रेशो? सिर्फ एक ही ऑप्शन में 14 11 की रेशो है जो कि थर्ड ऑप्शन है, समझे? मैंने इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं किया, मैंने सिर्फ इस छप्पन परसेंट वाली बात को समझा। क्वेश्चन ने ये बोला कि मेरे मार्क्स हम दोनों का छप्पन परसेंट है टोटल का, तो छप्पन बटा सौ को मैंने जितना काटना था काट लिया, उसके बाद मैंने उनकी लोएस्ट फ्रैक्शन निकाल दी, मैंने कहा चौदह ग्यारह बनेगी। बोलो चौदह ग्यारह तो एक ही जगह पे है, और कहीं दिख रहा है तुम्हें चौदह ग्यारह? बता दो, है तो कोई है चौदह ग्यारह में? तुम इसमें ही तीन हटा के चौदह ग्यारह बनाओगे, बताओ और कहीं बनता है तो नहीं बन रहा ना, यहीं पे खत्म। आप बोलोगे मैडम अगर दो बन जाते तो, मानती हूँ आपकी बात, ऑप्शन मुश्किल भी हो सकते हैं, तो मैं क्या करती, मैं कहती अंतर तीन थोड़ी ना है, अंतर तो नौ का है, मेरे और तुम्हारे नंबरों में अंतर तो नौ का है, तुमको देखने में तो तीन नजर आ रहा है, चौदह और ग्यारह में तो तीन का अंतर होता है, बस तीन गुणा करो, खत्म करो क्वेश्चन। लो जी मैंने कहाँ पे कुछ लेट किया, ठीक है। आप बहुत सारी क्लासेस आज भी देखते होंगे जो एक्स वैक्स से बताते होंगे, मैं नहीं बताती एक्स वैक्स, ठीक है, खत्म क्वेश्चन। एकदम सही तरीका है ना, बस percentage वाली बातों को पढ़ के महसूस करना है कि वो क्या बोल रहे हैं। लो जी क्वेश्चन खत्म है जी। वैसे तो मुझे आंसर करने के लिए इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं थी, मैंने चौदह ग्यारह पे बात को खत्म कर देना था, लेकिन मैंने आगे इसलिए कर दिया कि कई बार ऑप्शन भी हमारे लिए मुसीबत पैदा कर देते हैं, ठीक है, समझ गए, नजर हटी <laughs> दुर्घटना घटी, क्लियरम क्लियरम बैठ गया दिमाग के अंदर हम। क्या थोड़े टूटे फूटे वर्ड्स हैं मेरे, लेकिन वो मेरे पर्सनल वर्ड्स हैं, ठीक है। ऐसा कोई बच्चा है रवि, कोई भी हो आप में से, जिसको लग रहा है ना भाई मेरे तो दिमाग के अंदर ना गया, अपने तो माइंड के साइड से कहीं से टप गया, कोमल को समझ में आ गया, सबको समझ में आ गया, मस्त है, मजा आ गया, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, यही चाहिए था, बस तुम्हें समझ में आना बहुत जरूरी है। अगले क्वेश्चन पे ले चलूं, क्लियर है? चले let's move to the next question. Rohtas ji आइए अगला क्वेश्चन करते हैं, ध्यान से करेंगे, ये भी एक प्यारा सा क्वेश्चन है जो बहुत, चले आ जाओ जी, ग्रेटम ग्रेट। लो जी एक और स्वादिष्ट सा क्वेश्चन आपके सामने, वेरी मच इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, करिए। चलो मानसी इसको करो।
<laughs> समझ तो आया ना, ऊपर से तो ना टप गया तुम्हारे। क्वेश्चन देखिए क्या है। A student got 23% marks and failed by 40 marks. एक बच्चे के 23% मार्क्स आए और वो 40 मार्क्स से फेलम फेल। <laughs> गिरीश एक काम कर लेना, आप एक दो क्वेश्चन, एक दो क्लासेस से मेरे लिंक को मतलब अपने आप को जोड़िए, ठीक है। आप शायद पहली क्लास अटेंड कर रहे होंगे, आप एक दो सेशंस में आइए, आपको फिर हैबिचुअल हो जाएगा। किसी भी टीचर से फर्स्ट टाइम जब आप क्लास लेते हो ना, इट टुक टाइम किसी की भी भाषा समझने में। ये बच्चे अभी मेरे से पाँच छः दिन ही पहले जुड़े हैं, ठीक है, और पाँच से छः दिन में एक बॉन्ड बन गया है, भाषा समझ में आने लग गई है उनको मेरी। अब कईयों को तो क्लियर ही नहीं समझ में आता होगा कौन सी भाषा है, ना तो ये तमिल है ना ये कोई है, पता नहीं कौन सा वर्ड है। इट इज जस्ट कि मेरी आदत है ऐसे अजीब अजीब वर्ड्स बना के बोलने की, वो हंसी मजाक के लिए है, ठीक है। आप आएंगे आपको समझ में आएगा। क्वेश्चन देखो क्या है, A student got 23% marks and failed by 40 marks. भाई ने 23% मार्क्स लिए, फेलम फेल, 40 नंबर कम रह गए जी, पेपर ना पास हुआ। एक और बच्चा है उसी की क्लास का, उसका दोस्त 35% लेके 44 मार्क्स से पास हो गया। भाई ने 35% लिए और इसको डिक्लेयर कर दिया गया कि ये पास तो है ही, लड्डू के साथ 44 मार्क्स एक्स्ट्रा भी लाया है, ये ये इसको मिलेगी इज्जत क्लास में। क्वेश्चन बनाने वाला बोल रहा है बताओ पास होने के लिए कितना मार्क्स चाहिए। वेरी गुड, सही आंसर करना। इधर देखो गिरीश जी, अब गिरीश एक सिंपल सी बात तुमसे पूछती हूँ, मान लो मैं हूँ वो बदनसीब जिसके 23% आए और मेरे को टीचर ने बोला 40 कम रह गए तेरे पास होने से, ठीक है, और वो गिरीश आप हैं दूसरे बंदे जिसको टीचर ने बोला भाई गिरीश के लिए तालियां बजाओ, 35% लाया, और मैंने जितना निर्धारित, टीचर बोल रहा है मुझे कि जितना मैंने एक निर्धारित किया था ना गिरीश के पास तो हुआ है लड़का, पास होने से 44 मार्क्स ज्यादा भी लाया है, ठीक है। अब आप बस मेरे को ये बता देना गिरीश, मेरे और आपके बीच में प्रतिशत में अंतर कितना है? मेरे और आपके बीच में प्रतिशत में अंतर कितना है? आप बोलोगे शत में अंतर, मैडम जी 12% में ज्यादा लाया हूं, 12 पर 100 ज्यादा लाए हो। देखो ये रियलिटी कभी नहीं होती, this is not the real picture. मैं ये सब ना बताऊं, दुनिया की कोई ताकत मुझे नहीं बता सकती पेपर कितने नंबर का है, दुनिया की कोई ताकत मुझे ये नहीं बता सकती पेपर कितने नंबर का है। तुमने कहा मेरे तीस तेईस परसेंट, मैंने कहा मेरे तेईस परसेंट, आप कहोगे मेरे पैंतीस परसेंट। कोई दुनिया की ताकत मुझे बता सकती है पेपर कितने नंबर का है? अरे कितने में से, मैं तो सौ में से ही बता पाऊंगी। अब पेपर सात सौ का भी हो सकता है, अस्सी का, आठ सौ का भी हो सकता है, कितने का भी हो सकता है, लेकिन ये जो ओरिजिनल डाटा है ना, ये बताएंगे आपको सच्चाई, ये आपको समझाएंगे कि रियलिटी क्या है ना। अब इधर देखो, मेरे और आप में बारह पर हंड्रेड का फर्क है, लेकिन वास्तव में देखा जाए ना, आपके पास मेरे से चौरासी अंक ज्यादा आए हैं। चौरासी कहां से पैदा हो गया?
पास होने के लिए कोई पी अंक चाहिए, मुझे नहीं पता ये कितने, ये नंबर है कोई पी, पी 800, 900, 500, 300, 250 कुछ भी हो सकता है। पी अंक लेने वाला पास होगा। मेरे नंबर आए होंगे पी माइनस चालीस, मेरी कॉपी में पी माइनस चालीस नंबर लिखे होंगे और गिरीश की कॉपी में लिखे गए होंगे पी प्लस चवालीस। अगर गिरीश और मेरा फर्क देखोगे ना तो पी पी कट जाएगा, हम दोनों में चौरासी अंतर है। मैं तो पी से भी पीछे हूं, वो पी से भी आगे है, चौरासी का चौरासी नंबर का। अब समझ में आया कि 12 परसेंट अगर चौरासी के बराबर है तो एक परसेंट सात नंबर के बराबर है। यानी कि ये पेपर ना 12 पर 100 का नहीं, ये है चौरासी पर सात सौ। आप बोलोगे कैसे? 12 परसेंट अगर चौरासी के, एक परसेंट सात के, यानी परीक्षा 700 नंबर की हो गई ना। अगर आप अगर आप इनको सात सात गुना कर देना फिर ये रियल बन जाएंगे। इक्वेशन ना, इक्वेशन इक्वेशन बिल्कुल भी मत बनो, ये चीजों को समझ लो। नहीं समझे क्या तुम? तुम एक बार अपने दिमाग को यूज करके ना सोचो कि अगर पेपर 100 की जगह 700 का हो जाए तो ऊपर भी तो 23 इंटू सात मेरे नंबर बैठ जाएंगे और गिरीश के नंबर भी तो 700 में से 35 इंटू सात गुना हो जाएंगे। हमारा फर्क वास्तव में उतना बन जाएगा जितना बनना चाहिए चौरासी, क्योंकि 23 इंटू सात और 35 और सात का फर्क चौरासी का ही आएगा। बड़ा तो चाहिए हो चाहे वो, उससे कोई फर्क नहीं। समझे बात? समझ में नहीं समझ में आए वाला कोई बात नहीं। इतनी पिक्चर क्लियर हुई? तुम इक्वेशन लिखते हो, मैं इक्वेशन से बचाना चाहती हूँ तुम्हें। ये समझ में आया तुम्हें बारह परसेंट चौरासी के बराबर है, यहां तक समझ लो, कोई बात नहीं, जल्दबाजी नहीं करते। ये बारह परसेंट चौरासी के बराबर है तो एक परसेंट में कितना नंबर हो गए? मैं आपको एक पिक्चर क्लियर करती हूँ, छोड़ो एक बार, सुनो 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 सुनो, अभी आएगा समझ, ठंड रख के दिमाग में रख, सुनना, रुकना एक बार, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट दे दो। मैंने कहा 200 नंबर में से ना मेरे 60 नंबर आए हैं, कितनी परसेंट है मेरी? नजर नहीं हटाने का, एक सेकंड दो बस, एक सेकंड। 200 नंबर में से मेरे 60 नंबर आए, कितनी परसेंट आई है मेरी? क्लियर है मैं क्या? <laughs> 200 नंबर में से मेरे 60 नंबर आए, मेरी कितनी परसेंट आई है बस मुझे ये बता दो, मेरी कितनी परसेंट आई है? आप बोलोगे मैडम जी मुबारक हो, 30 परसेंट आई। कितनी परसेंट आई है? 30। ठीक है, 200 नंबर में से तुम्हारे 80 नंबर है, कितनी परसेंट आई है? 40 परसेंट। ठीक है, कितनी परसेंट आई है? 40 परसेंट।
असल में हम दोनों में 20 नंबर का फर्क है, असल में हमारे और आपके बीच में 20 नंबर का फर्क है। मैं 200 में से 60 लाई हूं, तुम 200 में से 80 लाए हो, लेकिन तुम अगर इनको देखोगे तो तुम्हें 10 नंबर का फर्क नजर आएगा। यहां तुमने पेपर 100 नंबर का कर दिया ना, 100 में से 30 और 100 में से 40, तुम बोलोगे फर्क तो 10 नंबर का बैठ रहा है। मैंने कहा वो इसलिए क्योंकि तुमने पहाड़ों पे काट रखा है, लेकिन रियलिटी देखोगे तो अगर हमारा फर्क 20 बन रहा है तो फिर पेपर भी तो 200 का। हाँ, फर्क रियलिटी ये है ना कि 60 200 पर है और रियलिटी है 80 200 पर, जबकि तुम 30% और 40% बोल रहे हो, तो ये 10 बन गया जबकि ये 20 था। तो यही चीज यहां पर देखो ना, ये फर्क 12% का थोड़ी ना है, 12 तो 100 की वजह से है, फर्क तो 84 का है, इसका मतलब पेपर 700 का होना चाहिए। 1% 7 के बराबर 100 बराबर 700 के, ये परीक्षा 700 नंबर की है, ठीक है, समझ रहे हो। 700 नंबर के पेपर में अब तुम्हें क्या बताना है, पासिंग मार्क्स मेरे थ्रू बना लो या गिरीश के थ्रू, तुम्हारी मर्जी, तुम्हें जो गुणा अच्छी लगे। तुमने बोला मैडम गिरीश के थ्रू बनाते हैं, चलो 700 नंबर लेने में से गिरीश के 35% आए हैं, तो आप बोलोगे अभी बताते हैं मैडम जी यूनिट प्लेस से कर सकते हो अगर यूनिट प्लेस से करना है तो। अब आ गया समझ, तुम बोलोगे मैडम 35 इंटू सात कर देते हैं, ठीक है, ये हो गया 245 और मैडम जी 44 नंबर से लड़का पास हुआ है, 44 खींच लेते हैं, इसको पास पे बिठाना है, 44 कम, मेरी गुणा सही नहीं हुई क्या, सही है ना, ये 44 नंबर ज्यादा ले रहे हैं ना, गुना सही है, सही है, सही है, सही है, 201 नंबर, खत्म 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 खत्म। बोलो समझ गए, आ गया समझ, अच्छे से दिल में बैठ गया, जितना मैंने बताया सब समझ में आया ऋषि, ठीक है। एक बार तुम इन चीजों को पकड़ के सही से करने लग गए, फिर मैं स्पीड खींच जाऊंगी धीरे धीरे। क्लियरम क्लियरम, वेरी गुड, दिल में उतरिंग उतरिंग ऋषि सच में समझ में आ गया। तो ऐसे चीजों को तुम्हारे माइंड में डालना चाहती हूँ, मैं नहीं चाहती हूँ तुम्हें 10-12 क्वेश्चन तुमने रट ली और वहां जाके बेड़ा गर्क हो जाए। कोमल को भी समझ में आ गया, पवन को भी क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। अब मेरे को आप लोगों से 2 मिनट करनी है बात। मेरे साथ गूगल पर चलो, टेस्टबुक पर चलो, यहाँ पर टेस्टबुक के पहले ही लिंक को क्लिक करो और सुपर कोचिंग मेरे साथ चलो, लेफ्ट हैंड साइड चलो मेरे साथ आपके सपनों की दुनिया में, ठीक है। यहाँ पर आप मेरे साथ क्लिक करिए यूपीएससी और स्टेट पीसीएससी पीसीएस एग्जाम्स के लिए, ठीक है। सुपर कोचिंग जब ये क्लिक करोगे ना, आप लोगों को हमारा पूरा का पूरा ऐप में एजुकेटर्स दिखेंगे कि कौन कौन से एजुकेटर्स की क्लासेस आप देख सकते हो, pre plus mains plus options optional, ठीक है। आप इसको जब क्लिक करेंगे ना तो आपको सारे एजुकेटर्स दिख जाएंगे। अच्छा हाँ, <laughs> इससे ज़्यादा अभी नहीं बढ़ा रही मैं स्पीड। अभी सुनो मेरी बात, अगर आप लोग Testbook super coaching plan join करना चाहते हैं, आप ईएमआई भी अवेलेबल है सुपर कोचिंग के अंदर, ठीक है। आप जरूर देखिए कि आपको कितने सारे कोर्सेज मिलने वाले हैं, ठीक है। अगर आप इसको स्क्रॉल करेंगे ना तो आपको सारे एजुकेटर्स नजर आ जाएंगे, सुपर कोचिंग में हमारे कौन कौन से एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, ठीक है। इतने सारे मतलब नामी आ, सारे के सारे एजुकेटर्स हैं, किन किन की पेड कोर्सेज में क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। आपको क्वांट की कितनी क्लासेस मिल रही है, GS paper three, GS paper four, ninety seven से ज़्यादा पीडीएफ नोट्स, आपके सारे पूरा का पूरा मतलब बोलते हैं ना स्ट्रक्चरल प्लान है, और जिसमें आप लोग एनरोल करते टाइम मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हैं जो कि है गोपिका। आप जैसे ही गोपिका कूपन कोड यूज करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा सुपर कोचिंग में, ठीक है। मेरी क्लास शुरू होने वाली है CSAT की, आप उसमें भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। जब आप आओगे तो मैं उसमें दिख ही जाऊंगी आप लोगों की। दूसरी बात ये, आ, कल एक और सेशन प्लान है, मैं आपको शेयर कर दूंगी, उसके बारे में सारी डिटेल्स डाल दूंगी, उसको जरूर ज्वाइन करना, ठीक है। सारे एक एक लाइक तो कर दो, सही बात है Veera ji, thank you so much, ठीक है। पेड बैच में आ रहा है ना मेरा कोर्स भी आ रहा है, डोंट वरी, ठीक है। कल एट्थ ऑफ मार्च से शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब जल्दी से इससे जुड़ जाइए आप सब। कहाँ गया ये रहा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, अपने आप को बिंदी लगाते रहते हो कभी कहीं पे कभी कहीं पे, ठीक है। सेशन कैसा लगा, सारा कुछ समझ में आया रोहताश? क्या सारी बातें समझ में आई, हर चीज दिल के अंदर चली गई? बोल दो हाँ, ठीक है। आ जाऊंगी जिम्पी जी, समझ में आ गया ना सारी बात। अब बाकी करेंगे कल, आज के लिए इतना काफी है। ठंड रखो, सो जाओ आराम से, रेस्ट करना, पढ़ाई करना, ठीक है। कल मिलेंगे ना सेम टाइम सेम जगह। Thank you, have a good day, see you.